अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? होपफुली सब खैरियत से ठीक ठाक होंगे। आज का vlog जी बड़ा ही ज़बरदस्त होने वाला है क्योंकि आज हम पूरे वीक के लिए ग्रॉसरी ऑर्गेनाइज़ करके रखने वाले हैं। कुछ चीज़ों की मैरिनेशन करके रखेंगे जिससे पूरा वीक आराम से गुजर जाएगा और कुछ अच्छी अच्छी टिप्स भी आप लोगों को दूंगी जिससे आपके लिए किचन मैनेज करना ईजी हो जाएगा। और इंशाअल्लाह vlog आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। ढाबा स्टाइल कढ़ाई भी शेयर हो जाएगी इस वीडियो में। बस आपने चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना है और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर न्यू आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलें स्टार्ट करते हैं आज का vlog. अच्छा जी, ये था रात का टाइम और यहाँ पे मैं बनाने वाली हूँ कढ़ाई। अभी ग्रॉसरी वगैरह लेके आए थे तो चिकन पड़ा था, मैंने कहा चलें जी ढाबा स्टाइल कढ़ाई बना रही हूँ। यहाँ पे ना अभी मैंने आयुष्मान के लिए चिप्स बनाए थे, बस वो वाला ऑयल मेरे पास लास्ट लास्ट बचा हुआ था तो उसी के साथ मैंने बनाई थी ये कढ़ाई, क्योंकि मुझे था कि ये ऑयल पड़ा रहेगा वेस्ट हो जाएगा, हम दूसरा ऑयल यूज़ कर लेंगे तो बेहतर है मैं पहले इसको यूज़ करके ख़त्म करूँ फिर दूसरा पैकेट में खोल दूँगी। अच्छा, यहाँ पे ना ऑयल के अंदर हम डाल देंगे चिकन और चिकन की यहाँ इस पॉइंट पे भुनाई करेंगे बग़ैर कोई मसाले, लहसुन प्याज कुछ भी डाले बग़ैर हम इसकी भुनाई करते जाएंगे ऑयल के साथ ही। अच्छा, हम जाते हैं ना ढाबों पे या होटल वगैरह पे, जब कढ़ाई खाते हैं हम कहते हैं वाह यार पता नहीं कैसे बनाते हैं, लेकिन ये बनाना इतनी आसान और इतनी सिंपल सी है ना, कोई इसमें इतने कोई ख़ास ऐसे मसाले हैं जो हम कहते हैं यार मिलेंगे नहीं या वो वाला टेस्ट नहीं आएगा। बेसिक से मसाले हैं जो हमारे घरों में ही होते हैं, लेकिन बहुत ही ज़बरदस्त इससे आप लोगों को टेस्ट मिल जाएगा। बस आपने कुछ टिप्स को फॉलो करना है। अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल के मैंने इसको भून लिया। उसके बाद जो ग्राइंडर में बचा हुआ था पेस्ट वो मैंने दोबारा से इसमें पानी डाल के मिक्स कर दिया और इस पानी के साथ हमने चिकन को पकाना है। अच्छा, यहाँ पे ना कोई हमने कवर नहीं करना चिकन को और देर तक पकाते नहीं रहना, बस आपने ना इसमें मीडियम फ्लेम करनी है और मीडियम फ्लेम पे आपने चिकन को पकाते जाना है, भूनते जाना है। बस यहाँ पे भुनाइयाँ ज़्यादा होनी है इस कढ़ाई में। दो मैंने डाल दी थी सुर्ख मिर्चें, जो लहसुन का पानी डाला था ना बस वही मैंने डाल के चिकन को पका लिया था। टमाटर का पेस्ट हम इसमें डालेंगे, तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लेके मैंने इसका पेस्ट बना लिया बगैर पानी डाले। साथ ही में हम मसाले डालेंगे नमक, सुर्ख मिर्च का पाउडर और साथ में कश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी। बस ये चीज़ें हम डालेंगे और इसकी भुनाई कर लेंगे। अच्छा, इस कढ़ाई में जो कलर आता है ना वो कश्मीरी लाल मिर्च से ही आता है, जो हम कहते हैं हमने बड़ी ही ज़बरदस्त कढ़ाई खाई है भाई, बहुत प्यारा उसका कलर था, बहुत प्यारा टेस्ट था, तो वो कलर कश्मीरी लाल मिर्च से आता है। वो वाला देख लेंगे, वही वाला कलर आपको नज़र आ रहा ही नहीं आ रहा और सेम वही वाली लुक आती है। और इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डालते हैं, बस टमाटर डालते हैं और भुनाई कर रहे होते हैं कढ़ाई के अंदर ही और बस गर्मा गर्म हमें सर्व कर देते हैं नान और चपातियों के साथ और हम कहते हैं वाह भाई क्या टेस्ट था। लेकिन ये सिंपल से तरीके से बनती है, बस इसमें भुनाई ज़्यादा हो रही होती है चीज़ की। लास्ट में मैंने इसमें डाल दिया था जी थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन और साथ में मैंने हरी मिर्च कट करके डाल दी, बिल्कुल उसी स्टाइल में काटी है मैंने ये वाली। और बस आप इसको नान और रोटी के साथ सर्व करें, कितनी जल्दी से और कितनी आराम से बन गई और बहुत ही ज़बरदस्त और सेम आपको वही ढाबा स्टाइल वाला टेस्ट आएगा। अच्छा, यहाँ पे जो है ना किचन की हालत देख लें, अभी ग्रॉसरी आई थी, साथ में मैं काम भी कर रही थी, साथ में इतना कुछ पड़ा हुआ था जो मुझे समेटना था, तो हम लोगों ने खाना वगैरह खाया। उसके बाद मैंने सोचा कि बाकी मैं किचन का काम समेट लूँगी। बर्तन मैंने बाहर रख दी थे, हेल्पर सुबह वॉश कर देंगी और बाकी किचन जो है ना मुझे समेटना था। कुछ जो है मैंने अभी समेट लिया था, कुछ जो है मैंने सुबह समेटा।
अच्छा, यहाँ पे आई थी मेरी ग्रॉसरी, मुझे ग्रॉसरी सेट करके रखनी थी और ग्रॉसरी में मैं सबसे पहले इसकी यूज़ करूँगी। मैं अक्सर रेकमेंड करती रहती हूँ ग्रॉसरी में चीज़ें कि ये ख़रीद लें, वो ख़रीद लें, लेकिन यहाँ पे मैं आपको रेकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे इस दफ़ा इस मंथ में नहीं आनी चाहिए थी, जो कि हमारा था कि इसराइली प्रोडक्ट्स हमें नहीं इस्तेमाल करने। लेकिन मैंने लिस्ट इतनी ढूंढी, मुझे नहीं मिली। कहीं लिस्ट में ब्राइट का आ रहा था कि ये इसराइली प्रोडक्ट है, कहीं पे हेड एंड शोल्डर का आ रहा था, पैम्पर का तो हमें पता ही है इसराइली प्रोडक्ट है कि हमें नहीं यूज़ करना, ये मैं रिटर्न करवाऊँगी। लेकिन कुछ बाकी की चीज़ों में मैं कंफ्यूज थी, तो इसलिए जो है ना मेरा जो स्टोर, जिस स्टोर से मैं रेगुलर ग्रॉसरी करती हूँ, जब मैंने उनको लिस्ट भेजी उन्होंने वही चीज़ें मुझे भेजी हैं जो मुझे रेगुलर आती थी, लेकिन इनमें से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हैं जो मुझे अभी रिटर्न करनी है। अच्छा, मैंने आप लोगों को यहाँ पे बेकिंग पाउडर बता दिया, वो मैं अक्सर बेकिंग वगैरह करती हूँ तो आप लोग पूछते हैं। अच्छा, बाकी का जो है ना मैंने इस दफ़ा साथ में ड्राई फ्रूट्स मेरा ख़त्म था और कुछ मसाले और एक्स्ट्रा चीज़ें थी जो ख़त्म हुई हुई थी। और इस दफ़ा जो है ना जो मैंने लास्ट आप लोगों के साथ ग्रॉसरी शेयर की थी उसमें अच्छी खासी चीज़ें मैंने मंगवाई थी और वो अभी तक चल रही हैं, यानी मुझे एक्स्ट्रा चीज़ें मंगवाने की ज़रूरत नहीं थी, तो इसलिए इस दफ़ा वही वही चीज़ें मैंने मंगवाई हैं जो मेरी ख़त्म हो गई थी। ज़्यादातर चीज़ें मेरे पास पड़ी हुई थी, इसलिए मेरी इस दफ़ा ज़्यादा ग्रॉसरी नहीं आई है। टिश्यू जो है ना वो मेरे बहुत ज़्यादा लगते हैं, ये ख़त्म हो गए थे, ये दो मैंने रोल मंगवाए हैं। बाकी मैंने बच्चों के इस्तेमाल के लिए पिंक वाले चार पांच टिश्यू मंगवाए हैं। वैसे ये वाले टिश्यू जो है ना मैं नहीं मंगवाती, मैं जाती हूँ जीतो पाकिस्तान पे या वन डॉलर शॉप है ना, वहाँ पे बड़ा वाला रोल टिश्यू का ले आती हूँ, थ्री फिफ्टी में हमें मिल जाता है, तो वो मेरा पूरा महीना चल जाता है। बच्चे बहुत रफली यूज़ करते हैं और किचन में भी यूज़ होता है। अच्छा, यहाँ पे ना ये वाला सर्फ मैं लेके आई थी, ये वॉशरूम मेरा धोने के लिए या घर में कुछ एक्स्ट्रा जो मैट वगैरह या ब्लैंकेट धोने हो तो वो इसके साथ मैं धो लेती हूँ। ब्राइट थोड़ा सा महंगा पड़ता है, वो फिर कपड़ों के लिए इस्तेमाल होता है, बाकी का तो फिर मैं रफली दूसरा वाला यूज़ करती हूँ। और इस दफ़ा जो है ना मैंने हार्पिक नहीं मंगवाया, ये वाला एसिड मैंने मंगवाया है, इससे ज़्यादा अच्छे वॉशरूम साफ़ हो जाते हैं। हार्पिक मैंने लास्ट टाइम मंगवाया था, उस उससे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ा था, वॉशरूम साफ़ ही नहीं होते थे। इस दफ़ा पे ये वाला एसिड मैंने मंगवाया, इससे अच्छी सफाई हो जाती है। बाकी साथ साथ में मैंने रीफिलिंग कर दी थी और अगेन मैं कहूँगी कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी मैं बैठी हूँ, सारी लिस्ट जब मैंने देखी तो उसमें एक्स्ट्रा ऐसी चीज़ें थी जो मुझे नहीं मंगवानी चाहिए थी और मैं आप लोगों को रिकमेंड भी नहीं करूँगी इस दफ़े की ग्रॉसरी में कि ये चीज़ें आप ले लें, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि हम मुझे बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए थी। उनमें से काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं रिटर्न भी करवाऊँगी, स्पेशली जो पैम्पर हैं, ये हमेशा मैं मोलफेक्स के लेके आती हूँ, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने पैम्पर भेजे हैं। इसके अलावा जो मेरे पास ड्राई फ्रूट्स की जार थी ना, वो मुझे इस दफ़ा vegetables वगैरह के लिए यूज़ करनी थी, तो मैंने ड्राई फ्रूट्स की जार रीफ़िल नहीं की और उसके अंदर सारे पैकेट मैंने ड्राई फ्रूट्स के रख दिए, वो साथ साथ में मैं पैकेट में से इस्तेमाल कर लूँगी। बाकी जो जार है ना वो मैं किस लिए यूज़ करी हूँ आप लोगों को आगे समझ आ जाएगी।
अच्छा, इस दफ़ा ना मैंने पहले मैं दस दस किलो चावल मंगवाती थी, इस दफ़ा मैंने पाँच किलो मंगवाए हैं क्योंकि दो दो तकरीबन दो दो किलो तो तकरीबन पड़े हुए थे पहले से मेरे पास। तो इसके साथ साथ मैंने कंटेनर्स भी सारे चावलों वाले फिल कर दिए। ग्रॉसरी में ऐसा ही होता है कि मैं साथ साथ में रिफिलिंग वाला काम करती हूँ, ये नहीं होता कि सारी ग्रॉसरी उठा के मैं रख दूँ और साथ साथ मैं जार रिफ़िल करती रहूँ। मुझे जैसे जैसे दिखता है ना, मैं साथ साथ में फिर चीज़ें जो है वो रिफ़िल करती जाती हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैदा जो है वो भी मैं साथ में छान के ही रख देती हूँ, लेकिन इस दफ़ा साथ में वीडियो लगी हुई थी। अभी मैं सोच रही थी थोड़ा सा टाइम निकाल के मैं मैदा भी छान के रख दूँगी ताकि ये जब जब मैं इस्तेमाल करूँ बेकिंग वगैरह के लिए तो मेरे पास मैदा छाना वो ऑलरेडी। और बस बाकी चीज़ें सारी मैंने अपनी अपनी जगह पे रख दी थी। और ये वाला जो सर्फ है ना, ये मुझे काफ़ी काम आता है, स्पेशली जो वॉशरूम वगैरह धोते हैं या फिर किचन क्लीनिंग के टॉवल्स वगैरह होते हैं, ये जो सारे होते हैं ये मैं इसी सर्फ के साथ धो लेती हूँ। अच्छा, चीनी जो है इस दफ़ा इतनी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं हुई है, तीन किलो मेरे हाल में घर में पड़ी हुई थी, पाँच मैंने मज़ीद मंगवा दी, तो इसलिए जो पहले वाली बची हुई थी उसको मैं रिफ़िल कर दूँगी उसकी जार को, और बाकी का सारा समेट के जो है मैं बाहर स्टोर में रख दूँगी। और इस दफ़ा चाय की पत्ती भी नहीं मंगवाई, चाय की पत्ती भी कम लगी है क्योंकि बच्चे भी अब चाय इतना नहीं पीते, सिर्फ घर पे मैं ही हूँ जो चाय पीती हूँ। ग्रॉसरी वगैरह मैंने समेट ली थी और ऑयल की जो बॉटल थी ये थोड़ी सी ग्रीसी हुई थी, इसको मैंने साफ़ करके फिर कैबिनेट में रख दिया। अच्छा, आज ना मेरी ग्रॉसरी भी इकट्ठी आई है और स्टोर से, और बाकी का आज हस्बैंड ने चिकन और आ, साथ में सब्जियाँ वगैरह भी ये भी सारी इकट्ठी ले आए, तो मैंने कहा चलो एक दिन में ही काम ख़त्म हो जाएगा और ये मेरा फुल वीक के लिए चल जाएंगी आराम से। सब्ज़ी कभी कभार ख़त्म हो जाती है, मंगवानी पड़ती है, लेकिन बाकी का जो है वो आराम से चल जाता है। अच्छा, यहाँ पे सलाद के पत्ते थे, साथ में हरा लहसुन था, शिमला मिर्च और टमाटर वगैरह, ये सारी मैंने थोड़ा सा सिरका डाल के वॉश कर दी थी सिंक में ही। और मैंने ना कुछ टिप्स देखी थी उस दिन, मुझे बड़ी अच्छी लगी थी कि आप जो है ना वो सब्जियों को किस तरीके से फ्रेश रख सकते हैं। तो आज मैंने कहा चलें अप्लाई करते हैं, देखती हूँ उनमें से कौन सा जो है वो अच्छा वर्क करेगा। तो साथ साथ में आप लोगों के साथ भी मैंने शेयर कर दिया। अच्छा, यहाँ पे ना सबसे पहले सब्जियाँ धो के हम साइड पे कर देंगे। एक दफ़ा मैंने स्टप में धो के बाद में दोबारा से ऊपर से साफ़ पानी मैंने इनके ऊपर डाल दिया। और इस साइड पे जो गाजरें ना ये मैं छील दूंगी और गाजरें भी मैं कट करके ही रख दूंगी क्योंकि समटाइम हमें ज़रूरत आती है सैलड वगैरह के लिए या मैक्रोनी के लिए, तो उनको पील ऑफ करना, उनकी कटिंग करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन मैं इसको इस तरीके से कट करूँगी कि हम इनकी जूलियन कटिंग भी कर सकते हैं और वैसे भी चॉपिंग वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इनको जार में डाल के इसमें डाल दिया पानी, और पानी से ये था कि काफ़ी टाइम तक सेव रहती हैं। अभी ये एक्सपेरिमेंट मुझे करना था कि इसकी जड़ें तो नहीं निकल आएंगी, बहरहाल इसको जो है हम एक वीक के लिए रखेंगे और साथ साथ में देखते जाएंगे और यूज़ भी करेंगे। कुछ मेरे पास एक्स्ट्रा भी थी गाजरें जो मैंने अभी के इस्तेमाल के लिए रखी थी, लेकिन जिनको मैंने पानी डाल के रखा था ना, ये थोड़ा सा मैं लेट यूज़ करूँगी ताकि मुझे लगे कि ये कितने टाइम तक फ्रेश रह सकती हैं।
अच्छा, हरी प्याज को भी हम ऐसे ही जो है वो सेव करेंगे, पानी में हम इसमें डाल देंगे और जो इसके ऊपर प्याज है उसको हम किसी धागे के साथ बांध लेंगे और उसको हम किसी भी शापर के साथ कवर कर देंगे और इसको हम किचन में रखेंगे, इसको हम फ्रिज में नहीं रख रहे हैं। तो सबसे पहले इसके ऊपर हम शापर डाल देंगे ताकि इसके ऊपर कोई मक्खियाँ या फिर इस तरह की चीज़ ना आए और ये सेव रहे। और बाकी इसको भी मैंने पानी डाल के कवर कर दिया। अब इसका भी हम देखेंगे ये फ्रेश रहेगा कि नहीं। और इसको उठा के ना मैंने विंडो में रख दिया। और इस साइड पे हम क्या करेंगे, गोभी कट कर देंगे। और गोभी जो है ना ये मैं अक्सर जब भी लेके आती हूँ फिर इसको मैं साथ में ही रख देती हूँ, इसका कोई लॉजिक नहीं है कि इसको हम एक्सपेरिमेंट इस पर कर रहे हैं। इसका जस्ट मैं कटिंग करती हूँ और बगैर धोए में रख देती हूँ, जिस टाइम मुझे पकानी है उस टाइम पर मैं धो के इसको पका लेती हूँ। तो ये मेरे लिए ईजी हो जाता है कि गोभी जो है मुझे कटी हुई मिल जाती है, मेरा टाइम सेव हो जाता है। बस कटिंग वगैरह वाला काम यहाँ पे ख़त्म हो गया जी। उसके बाद जो है वो सब्ज़ियाँ रह गई थी और सैलड स्पेशली जो है ना वो यहाँ पे बहुत कम मिलती है, तो इसलिए मेरे माइंड में था कि इसको मैं इस तरीके से सेव कर लूँगी, काफ़ी टाइम के लिए चल जाए और बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं मैं भी और हस्बैंड भी, तो इसलिए जो है ना इसको भी मैंने पानी डाल के कवर कर दिया। ये मुझे था कि ये चल जाएगी पानी में और ये फ्रेश ही रहेगी। गाजरों पर बस मुझे डाउट था कि इसकी जड़ें ना निकल आएँ। एयर टाइट आपने कंटेनर्स लेने हैं जिसमें आपने सब्जियों को सेव रखना है। उसके बाद ही बस बाकी की जो शिमला मिर्च और खीरे वगैरह थे उसको भी हम इसी तरीके से सेव करेंगे जैसे मैं नॉर्मली आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि आपने पहले टिश्यू के साथ इसको साफ़ कर देना है ताकि इसमें कोई भी मॉइस्ट ना हो और फिर सब्जियाँ आपने बिल्कुल खुश्क करके रखनी है। हरी मिर्चें, धनिया और खीरे और साथ में शिमला मिर्च ये सारी हम ड्राई करके टिश्यू पेपर में ही हम कवर करके रखते जाएंगे। तो यहाँ पे खीरे भी मैंने रख दिए, साथ में शिमला मिर्च, उसके ऊपर भी मैंने टिश्यू रखा है और उसके और बर्तन के अंदर भी मैंने टिश्यू रखा है। साथ में कुछ हरी मिर्चें थी जो मैंने साथ में लदा करके रखी थी, इसमें से कुछ पुरानी भी थी जो मुझे था कि ख़राब हो गई, इनको मैं फेंक दूँ, और जो सही सही वाली थी वो मैंने रख दी। और साथ में जो हरा धनिया था वो भी मैं इसी तरीके से सेव करके रख दूँगी। और हरा धनिया मैं धो के नहीं रखती क्योंकि ये खुश्क होने में वक्त लेता है, इसलिए मैं एज इट इज़ उठा के साफ़ करके रख देती हूँ, जैसे जैसे मुझे चाहिए होता है फिर मैं धो लेती हूँ। बाकी थे प्याज और आलू, और इनको जो है ना मैं क्या करूँगी, अलग अलग टोकरियों में रख दूँगी। और आप लोगों ने एक दफ़ा मुझे कहा था कि आप ही इसके अंदर आप कोई इस तरह की शीट डाल दें ताकि गंद ना बने, लेकिन मैं जो है ना इस तरीके से नहीं करती, रफली रख देती हूँ क्योंकि ये बाहर का मेरा स्टोर है जहाँ पे आलू प्याज की चीज़ें होती हैं, ये चीज़ें मेरे किचन के अंदर नहीं होती ना, इसलिए मैं चिल होकर रख देती हूँ। तो यहाँ पे अगर गंद बनता भी है तो रेगुलर हमारा स्टोर साफ़ करती हैं हेल्पर, तो साथ में साफ़ हो जाता है। और वैसे इतना बनता नहीं है गंद, उसी टाइम पे जब साफ़ सफाई कर रहे होते हैं उस टाइम थोड़ा बन गया सो बन गया, जब वहाँ पे चीज़ रखी होती है तो इतना गंद नहीं बनता है। तो मेरी यहाँ पे ज़्यादातर चीज़ें जो है ना वो बाहर स्टोर में होती हैं। अच्छा, यहाँ पे मैंने चिकन जो है वो मैंने लहदा कर दिया था, बोनलेस मैंने कटिंग कर दी और बाकी का मैंने लहदा पीसेस बना के रख दिए। साथ साथ में मैंने सोचा कि अब जो चीज़ें मेरे पास मैरिनेट करने वाली वो भी मैं कर लेती हूँ, ताकि अगर मुझे जल्दी में कुछ खाना बनाना पड़ जाए तो मेरे पास चीज़ों की मैरिनेशन हुई हुई हो और मैं जल्दी से बना लूँ। एक तो मैंने बच्चों के लंच के लिए बना ली थी, अच्छा फ़िश आई हुई थी उसको भी मैंने मैरिनेट कर दिया था, साथ में मैंने White karahi के लिए चिकन की मैरिनेशन कर दी थी।
यहाँ पे ना लहसुन, हरा धनिया और हरी मिर्चें जो है मैंने ग्राइंड कर दी थी और इनका बहुत स्मूथ सा हम पेस्ट बना लेंगे। ये मैं फ़िश के लिए कर रही हूँ। यहाँ पे हाफ़ टी स्पून हम ले लेंगे सुरख मिर्च का पाउडर, नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दें। कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ी सी मैंने यहाँ पे ली है, ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं डाल दें। टू टीस्पून हम इसमें डाल देंगे जी धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हम इसमें डाल देंगे ज़ीरा पाउडर और थोड़ी सी हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेथी, ये भी ऑप्शनल है। और इसके साथ जो है ना मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी डाली थी वन फोर टी स्पून और साथ में कुटी हुई लाल मिर्च भी डाली है। अजवाइन हम डाल देंगे, ये ऑप्शनल है, अजवाइन भी आप स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इन सारे मसालों को हरे मसालों के साथ मिक्स कर देंगे और बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और इस पेस्ट को आप एज़ इट इज़ भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने अभी ही फ़िश जो है वो फ्राई करनी है या बनानी है, लेकिन इसके ऊपर ना थोड़ा सा मैं डाल दूँगी आटा, तकरीबन चार से पाँच चम्मच, ताकि ये मसाला जो है ना फ्राई करते हुए चिकन के ऊपर से, सॉरी फ़िश के ऊपर से उतर ना जाए। तो इसलिए साथ में आटा हम डाल के इसको मिक्स करेंगे और एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे, थिक सा पेस्ट। उसके बाद हम ले लेंगे फ़िश, और फ़िश के लिए यहाँ पे मैं स्टील का बर्तन यूज़ कर रही हूँ, मेरे आटे वाले बर्तन है जिसमें मैं आटा गूंद के डालती हूँ, लेकिन अभी मैं इसमें फ़िश डाल के इसको मैरिनेट कर लूँगी और इसको मैं फ्रीज़ कर दूँगी। इसके बाद हम क्या करेंगे, फ़िश इसमें रखेंगे और साथ में जो मसाला हमने रेडी करके रखा था वो इसके ऊपर अप्लाई करते जाएंगे और बहुत अच्छे से हमने इसकी मैरिनेशन करनी है। सारा मसाला बहुत अच्छे से फ़िश के ऊपर अप्लाई कर देना है। अच्छा, अक्सर जो है ना आप लोग देखते होंगे फ़िश का सर भी होता है <laughs> मेरी जो मैरिनेशन में या उसमें जब मैं फ़िश बना रही होती हूँ, वो इसलिए क्योंकि हस्बैंड जो है वो बहुत शौक़ से खाते हैं और ग्रॉसरी हमेशा हस्बैंड ही करते हैं, इसलिए जब भी वो फ़िश लेके आते हैं साथ में सर वो अलग से लेके आते हैं, पता नहीं उनको उसमें क्या दिखता है, वो लाजमी खाते हैं, तो वो तकरीबन वही खाते हैं। मैं तो मैं तो फ़िश वैसे भी नहीं खाती, सर तो बहुत दूर की बात है, लेकिन वो खाते हैं तो इसलिए अपने लिए लेके आते हैं वो। जिसके ऊपर मैंने डाल दिया ऑयल और दोबारा से हम इसको मिक्स कर देंगे। फ़िश की थोड़ी सी मैरिनेशन मेरे लिए मुश्किल हो रही थी, कांटे मुझे चुभ रहे थे हाथों पे, मेरे पास कोई ग्लव्स वगैरह भी नहीं थे, तो मैंने बहुत मुश्किल से जो है ना इसके ऊपर मसाला अप्लाई किया। इसके बाद दोबारा से मैंने ले लिया लहसुन, एक हरी मिर्च और थोड़ा थोड़ी सी इसमें मैंने डाल दी अदरक। इसको भी हम ग्राइंड करके इसका पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पे मैं मैरिनेशन कर रही हूँ white karahi के लिए। कुछ बस मोटी मोटी बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं जो मैं चाह रही थी कि मैं मैरिनेट करके रख दूँ। समटाइम मैं वीडियो नहीं भी शेयर कर रही होती ना, मुझे घर के लिए कुछ बनाना होता है, समझ नहीं आती, फिर मेरे पास जब पड़ा होता है रेडीमेड तो फिर मेरे लिए बनाने में आसानी हो जाती है। अच्छा, नमक हम डाल देंगे, साथ में हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च और काली मिर्च। डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह क्वान्टिटी लिख दूँगी। अच्छा, इसमें साथ में हम डाल देंगे ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर, साथ में कसूरी मेथी, और इसको हम लहसुन के साथ साथ मसालों को मिक्स कर देंगे।
और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मिल्क क्रीम। मिल्क क्रीम मेरे पास थोड़ी सी घर की पड़ी हुई थी और थोड़ी सी मैंने पैकेट वाली यहाँ पे यूज़ की और मसालों के साथ मिक्स करेंगे। अच्छा, कोशिश किया करें जो फ्रिज में छोटी मोटी चीज़ें पड़ी हुई हैं ना उनको साथ साथ में इस्तेमाल करते जाएँ। ये मेरी पुरानी पुरानी आदत थी कि मेरे पास ना फ्रिज में बहुत छोटी छोटी चीज़ें पड़ी रहती थी। फिर मुझे मम्मा अक्सर डांटती थी कि तुम्हारे फ्रिज में बहुत गंद हो जाता है, तुम बहुत छोटी छोटी चीज़ें संभाल संभाल के रखती रहती हो, उनको साथ साथ में यूज़ कर दिया करो, जो फेंकने की है फेंक लिया करो। इस तरीके से ना फ्रिज में भी बहुत ज़्यादा गंद पड़ जाता था। तो अब ये मेरी आदत है कि अब ये थोड़ी सी क्रीम पड़ी हुई थी ना, फिर मैंने इसमें एक्स्ट्रा डाल के इसको मिक्स कर दिया कि अब ये भी इतने दिन पड़ी रहेगी, इसको भी मैं यूज़ कर लूँ। तो इससे तो एक तो चीज़ें ज़ाया नहीं होती हैं और दूसरा ये कि हमारा फ्रिज जो है वो साफ़ सुथरा रहता है, हम गंद से हम बचे रहते हैं। बस अब यहाँ पे चिकन डाल के मैंने इसको अच्छे से कर दिया था मिक्स और इसको हम ज़िपलॉक बैग में डाल देंगे और सारा अच्छे से साथ में से बर्तन भी साफ़ कर देंगे क्योंकि सारे मसाले और मैरिनेशन जो सही वाली होती है ना वो सारी इसमें लगी होती है। वो साथ में हम डालेंगे, इसको हम कवर कर देंगे, सॉरी इसको हम पैकेट को बंद कर देंगे। और बाकी की सारी चीज़ें भी साथ में मैंने कट कर दी थी, जैसे बोनलेस चिकन जो मुझे चाहिए था वो भी मैंने अलहदा से कट कर दिया। उसमें से कुछ जो है ना मैंने फ्राइड राइस के लिए रखा था क्योंकि इन दिनों vegetables जो हैं बड़ी फ्रेश आ रही हैं, तो मेरा था कि फ्राइड राइस बनाऊंगी। और बाकी का बोनलेस चिकन मैंने कुछ एक दो तीन recipes के लिए अलहदा से करके रख दिया। और कुछ चिकन जो है ना वो मैंने फ्लेट करके कटिंग कर दी थी, वो बच्चों के Burger के लिए रख रही थी क्योंकि इस दफ़ा ग्रॉसरी में Burger बंस भी आए थे, तो मैंने सोचा बच्चों को बर्गर्स बना के दे दूँगी। तो यहाँ पे चिकन जो है साथ में मैंने बाकी का पैक कर दिया, साथ में कर दिया है, उनके ऊपर नाम वगैरह लिख के उनके टैग्स लगा दिए और इनको मैं फ्रीज़ कर दूँगी। और जो बाकी का चिकन बच गया था जो मैंने बच्चों के Burger के लिए रखा हुआ था उसको मैं इसी टाइम पे मैरिनेट करके रख दूँगी और सुबह बच्चों को जो है ना मैं लंच में डाल के दे दूँगी। और इसको मैं फ्रीज़ नहीं कर रही, इसको मैं बस मैं फ्रिज में ही रख दूँगी। अच्छा, Burger के लिए चिकन में हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, कुटी हुई लाल मिर्च, सुरख मिर्च हम थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा मसाला मैं नहीं डालूँगी, कम कम से ही डाल रही हूँ क्योंकि बच्चों के लंच के लिए तो इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं डालूँगी। थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया था chicken tiikka masala. लहसुन का powder हम डाल देंगे वन फोर टी स्पून और वन फोर टी स्पून ही के करीब हम इसमें अदरक का पेस्ट डालें, सॉरी लहसुन अदरक का powder डालेंगे और साथ में हम थोड़ी सी organo इसमें डाल देंगे। यहाँ पे आप अदरक और लहसुन के powder की जगह पेस्ट भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरा आज थोड़ा सा था कि ज़हमत ना करनी पड़े क्योंकि आज इतना लंबा vlog था, मैं बिल्कुल यानी कि डाउन हो गई थी, थक गई थी, मैंने चुप होकर बैठ गई, मैंने कहा बस बाकी का नहीं होता। अच्छा, यहाँ पे साथ में हम मस्टर्ड पेस्ट डाल देंगे तकरीबन वन टीस्पून और थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे chilli sauce, सिरका वगैरह हम इसमें नहीं डालेंगे, ठीक है। Chilli sauce डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और यहाँ पे जो है Burger के लिए भी हमारे पास मैरिनेशन रेडी हो जाएगी। इसको मैं इसको आप चाहें तो फ्रीज़ भी कर सकते हैं, बस एग में कोटिंग करनी है, फिर मैदा में कोटिंग करनी है, जैसे हम Burger वगैरह के लिए चिकन बनाते हैं उस तरीके से। आप लोगों के साथ नेक्स्ट vedio में इंशाल्लाह Share भी कर दूंगी, लेकिन इसको जो है ना मैं फ्रिज में रख दूंगी। उसके बाद हम जो है ना इस सारे चिकन को उठा के कंटेनर में डाल देंगे और उस कंटेनर का जो है ना मेरे पास ढक्कन नहीं था, इसलिए मैंने उसको फॉइल शीट के साथ कवर कर दिया था। और इसको भी हम इसके ऊपर भी नेम टैग लगा देंगे और इसको भी हम सेव कर देंगे। ये भी बहुत आसान सी और क्विक सी रेसिपी है। वैसे अगर आप बच्चों के लिए नॉर्मल बनाना चाहते हैं, Burger वगैरह बनाने हो या बच्चों को वैसे फ्राइड चिकन बना के देना हो तो आप इस रेसिपी को फॉलो कर सकते हैं। बहुत ही यमी, बहुत मज़े के बनते हैं। इंशाल्लाह मेरी कोशिश है कि मैं नेक्स्ट vlog में आप लोगों के साथ शेयर भी कर दूँ। बस उसके बाद यहाँ पे मेरा सब कुछ सामान मेरा रेडी हो गया था, सारी चीज़ें मैंने फिल कर दी थी। और इस पॉइंट पे ना हम जितने भी थके होते हैं थोड़ा सा रिलैक्स हो जाते हैं कि अच्छा खासा काम हमने कर दिया है, अब फुल वीक के लिए थोड़ा सा हम रिलैक्स हो जाएंगे, चिल हो जाएंगे कि चलो इतना ज़्यादा काम नहीं है। अच्छा, फ़िश जो है ना हाफ़ मैंने पैक कर कर दी थी और हाफ़ जो है मैंने रख दी थी बच्चों के लिए, आज मैं दिन को बना लूँगी और बाकी का सारा मैं जो है ना फ्रीज़ कर दूँगी। अच्छा, इस दफ़ा ग्रॉसरी में ना गोश्त और कीमा वगैरह मैंने नहीं मंगवाया, ये तकरीबन दो तीन दिनों के बाद ही मंगवा के सेव करूँगी क्योंकि मंगल बुध वाले दिन जो है वो गोश्त नहीं मिलता है। बाकी यहाँ पे आ, सारी चीज़ें मैंने सेव करके रख दी थी। एक ही टोकरी के अंदर सारे सारे जो चिकन वगैरह है मैरिनेट हुआ हुआ और सिंपल जो चिकन था वो मैं फ्रिज में रख दूँगी ताकि थोड़ी सी स्पेस बच जाए। और बाकी की जो चीज़ें रेडी करके रखी थी वो भी मैं फ्रिज में रख दूँगी और ये मैं साथ साथ में इसका रिज़ल्ट आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊँगी। बस आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर देना है और इस वीडियो को लाजमी लाजमी आप लोगों ने लाइक करना है और कमेंट भी ज़रूर करके बताना है क्योंकि बहुत मेहनत से और बहुत ही ज़्यादा थकावट वाली वीडियो थी, इसलिए आप लोगों का मुझे फुल रिस्पॉन्स चाहिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह मैं आप लोगों से मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।